हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू Classes में। अब हम बात करेंगे अपने Chapter नंबर फिफ्थ के बारे में। चार Chapter हम क्लियर कर चुके हैं और एक आपका जो ब्लूप्रिंट वाला इंग्लिश मीडियम का पेपर है वो भी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने ये सारे नहीं देखे तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करोगे तो आप सीधे उस Playlist में चले जाओगे जहाँ पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे इंग्लिश मीडियम के, ठीक है ना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक पड़ा है, आप हमें इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Chapter नंबर फिफ्थ के। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एग्जाम में यहाँ से ही क्वेश्चन बनेंगे तो एक बार सारी वीडियो ज़रूर देख लें, ठीक है ना। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। Which of the following is a fossil fuel. कौन सा है जो फॉसिल फ्यूल है? आपको कोलतार या ऑल ऑफ these, तो आप क्या बोलोगे इसमें? ऑल ऑफ these, ठीक है ना। Which of the following was used for street lighting first time. First time street lighting के लिए किसका इस्तेमाल किया गया था? केरोसिन, इलेक्ट्रिसिटी, कोल या नन ऑफ these. तो आप कहोगे कोल, क्योंकि कोल गैस का ही इस्तेमाल किया गया था, ध्यान रखना, ठीक है ना। नेक्स्ट है sunlight and air are. Sunlight और एयर क्या है? इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज या फॉसिल फ्यूल, Petroleum या एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज, नेचुरल रिसोर्सेज। तो आप कहोगे सनलाइट और एयर ये नहीं खत्म होने वाले, तो इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल सोर्सेज, ठीक है। ऑप्शन अपना ए करेक्ट हो गया। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है mixture of carbon compounds is. जो मिक्सचर है कार्बन कंपाउंड का वो है क्या है? देखिए पेट्रोल, वुड, कोल या कोल टार। कोल तार कौन सा है ऑप्शन करेक्ट? तो आप कहोगे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, कोल तार, ठीक है ना। Next question is coal and petroleum are. Coal और Petroleum क्या है? अनलिमिटेड रिसोर्सेज या limited resources, both A and B, none of these. तो आप कहोगे ये दोनों क्या है? लिमिटेड है, एग्जॉस्टेबल है, खत्म होने वाली चीज़ें हैं, ठीक है ना। फिल इन द ब्लैंक्स देखिए, fossil fuel are coal, petroleum and natural gas. ये क्या है? फॉसिल फ्यूल है, ठीक है। फिर है process of separating separation of different constituents from petroleum is called refining. Petrol से अलग जो चीज़ें करते हैं ना हम आ, सारी, उनको हम कहते हैं रिफाइनिंग। उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? रिफाइनिंग। नेक्स्ट है least polluting fuel for vehicle is. कम प्रदूषणकारी मतलब कम पॉल्यूट करता है वो है अपना सीएनजी जो व्हीकल में भरा जाता है। फिर है is a dark oily liquid, कौन होता है? डीजल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपको ट्रू और फॉल्स बताना है, ठीक है ना। फर्स्ट है fossil fuel can be made in the laboratory. Fossil fuel को लेबोरेटरी में बना सकते हैं क्या? ऐसा पॉसिबल है? आप कहोगे नहीं, ये झूठी बात है, फॉल्स, ठीक है ना। तो फर्स्ट में क्या कर दोगे आप? फॉल्स। नेक्स्ट है CNG is more polluting fuel than petrol. CNG तो होता ही नहीं पॉल्यूटिंग, ये भी बात झूठी लिखी हुई है, फॉल्स है।
Coke is almost pure form of carbon, बिल्कुल डन है, करेक्ट होगा, ठीक है ना। क्या कर दोगे, ये करेक्ट है। Coal tar is a mixture of various substances, बिल्कुल सही है, मिक्स है बहुत सारे सब्सटेंसेस का। Kerosene is not a fossil fuel, fossil fuel नहीं है क्या है, ये बात झूठी लिखी हुई है, गलत, फॉल्स, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is C N G? C N G क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखना, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। जैसे एल पी जी होता है ना, एल पी जी क्या होता है, लिक्विफाइड Petroleum गैस, ठीक है ना। क्या एल लिक्विफाइड Petroleum गैस, तो इसका भी ध्यान रखना, द्रवित Petroleum गैस, और सी एन जी होता है कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। और ये क्या काम आती है, C N G is used directly for burning in homes and factories. इसको घरों में और सीधे जलाने के काम आती है। ये क्या है अपना एक लेस लीस्ट पॉल्यूटिंग एक क्या कहते हैं नेचुरल रिसोर्सेज है, ध्यान रखना इसका। नेक्स्ट है what do you understand by dry ice. Dry ice से आप क्या समझते हैं, it is a solid carbon dioxide, it does not melt like wet ice. ये नॉर्मल आइस की तरह नहीं पिघलती है। Instead it converts into C O two, C O two मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस में धीरे धीरे कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है ना। What is coal and its uses, coal क्या है और इसके यूजेस बताइए। तो it is a black hard and combustible mineral, ये कंबस्टेबल इन जलने योग्य ब्लैक काला और हार्ड होता है, ठीक है ना। And it, it processed in industry to get coke, और इससे हमें क्या मिलता है, इसके यूजेस क्या है, इससे हमें मिलता है कोक, कोलतार एंड Coal गैस, ठीक है ना। ये याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। What is refining of petrol, petroleum, petroleum की रिफाइनिंग क्या है, क्या है पूछा है तो क्या बोलोगे आप, this is the process of, the process of separating various constituents of petroleum is known as refining. Petroleum के जितने भी उसमें वेरियस कंस्टिट्यूएंट्स हैं उन सबको अलग करने का प्रोसेस होता है, उसे हम कहते हैं रिफाइनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where was the coal gas used for first time, पहली बार Coal गैस कहाँ यूज की गई थी, तो it is used for street lighting for first time in London. London में पहली बार लाइटिंग की गई थी, मतलब गलियों में, अ, उस समय यूज़ की गई थी, ठीक है ना। Why is graphite a good conductor of electricity, ये जो ग्रेफाइट है ना ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्यों होता है, तो आप कहोगे क्योंकि, अ, in graphite, in a graphite molecule.
One electron of each carbon atom remains free. इसमें क्या होता है, कार्बन का एक जो इलेक्ट्रॉन होता है, एटम होता है, वो फ्री रहता है। अगर एक एटम फ्री रह गया, thus it is a good conductor of electricity. इसके कारण ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, ठीक है ना। फिर देखिए, क्योंकि ये नॉन मेटल होता है, नॉन मेटल की प्रॉपर्टी होती है आपके, वो बैड कंडक्टर होते हैं, लेकिन ये गुड होता है, एक्सेप्शन है, क्योंकि इसमें एक जो इलेक्ट्रॉन होता है वो फ्री रहता है, ठीक है ना। Write a brief note of petroleum gas. Petroleum gas के ऊपर आप शॉर्ट में दो चीज़ें लिखनी है, ठीक है ना, वन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। Fossil fuel such as coal, petroleum and natural gas can not be can not be created in the laboratory. क्यों? क्योंकि लेबोरेटरी में हम नेचुरल गैस, Petroleum को लिए नहीं बना सकते, ठीक है ना। ये सारी Petroleum गैस जो होती है हम ये कहाँ से एक्सट्रैक्ट करते हैं? ज़मीन से, ठीक है ना, रिफाइनिंग से। Why petroleum is called black gold? Petroleum को आप ब्लैक गोल्ड क्यों कहते हो? ब्लैक गोल्ड कहने का मतलब काला सोना कहा जाता है Petroleum के। वाई, रीज़न क्या है इसका? तो रीज़न आप बताओगे due to its great commercial importance, क्योंकि इसकी कमर्शियल इंपॉर्टेंस मतलब वाणिज्यिक, मतलब इसकी फैक्ट्रियों में बहुत ज़्यादा यूज़ होने के कारण इसको ब्लैक गोल्ड कहते हैं। कलर ब्लैक होता है गोल्ड के अकॉर्डिंग, मतलब गोल्ड के समान ये बहुत ही महँगा होता है। एंड और last question is name the petroleum product used for surfacing of roads. Road के ऊपर कौन सा, मतलब रोड के जो सरफेस होता है उसमें कौन सा Petroleum प्रोडक्ट यूज़ करते हैं? तो हम कहेंगे बिटुमिन, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इन सबको आराम से पढ़ लीजिए ताकि आपका स्कोर शानदार रहे। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे आपके लिए जल्दी ही सारे Chapter अपलोड हो जाएँगे, ठीक है ना। तो देखते रहिए, दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलें, कमेंट करें और लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलना आपको, ठीक है। जल्दी नेक्स्ट पार्ट मिलेगा, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।